आप यहां पर एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा यह जो व्यूज है राइक कोई भी हम यहां पर नहीं यूज कर रहे हैं इंफ्लेट करवाने के लिए किसी भी चीज़ को यहां पर हम प्रेडिफाइंड मैथर्ड यूज कर रहे हैं जो अलड़ी हमारी लाइबरी में हैं क्या करने के लिए सारी फंक्शनलिटी प्रोवाइट करवाने के लिए कंस्ट्रक्टर हम यहां पर यूस नहीं करता हैं आप गाइस बेसिकली जब मैंने आपको बताया था कि हमारी जो लेयाओट फाइल होती है वह इंफ्लेट होती है किस से जो हमारी में फाइल होत content view को remove कर दो right and यहां पर इसे दुबारा से emulator में run कर रहा हूं तो एक बाद देख लेते हैं क्या changes होंगे हमारे changes होंगे हमारे and कैसे हमारा view होगा क्योंकि मैं आपको क्या बताया कि जो हमारी main activity है वह inflate कर रहे है कि इसको हमारे layout को राइट तो यहां पर simple गाइज हमारा क्या और ग्रेडल रन हो रहा है आप इसे इहां पर उपर भी ले सकते हो ताकि आपको देखते रहे कि कौन सा हमारा background टास्क चल रहा है तो यहां पर wait कर लेते हैं गाइज simulator रहन होने का and देख लेता है फिर basically क्या effect होता है इस line का remove करने का so guys यहां पर देख सकते हो हमारा क्या आप इंस्टॉल हो चुका है यहां पर launch हो चुका है हमारा emulator and अब देखो जो पहले हमारे यहां पर क्या दिख रहा था hello world दिख रहा था right अब वह यहां पर क्या नहीं ह है क्यों क्योंकि जो मेरी main activity है राइट उसको हम basically guys यहां पर use नहीं मतला हमारा connected नहीं है जो हमारी main activity हम उसे layout से कैसे connect कर रहे थे set content view की helps है अब guys क्योंकि हमारे set content view अवेलेबल नहीं है तो हमारा जो main activity and layout में connection था वह क्या हो गया है खतम हो गया है इसके वाज़ जासे कुछ नहीं कर वा रहा है तो hopefully इस point of time तक आपको यह समझ में आ गया होगा कि कैसे हम connect कर वा रहे हैं कैसे रन हो रहा है तो यहां पर simple guys क्या कर लेते हैं control c कर लेते हैं जैसे आप control z दबाओके हमारे पास दुबारा content आ चुका है तो इसको ऐसी छोड़ देते हैं अब देख लेते हैं एक चीज और गाई अब जैसे है आपको text view में change कर वाना है यहां पर हमारे पास क्या लिखा होगा था पहले hello world अब आपको कुछ और प्रिंट करवाना है तो यहां पर एक simple सा test करके देख लेते हैं यहां पर hello world की जगा लिख लेते हैं hello android तो यहां पर आगे हमाला hello android and basically run करवा के देख लेते हैं कि हमारे जो changes हो रहे हैं जब हमने दुबारा से इंफ्लेट कर दिया है और डॉट लेयाउट को और यह जो हमने आर डॉट लेयाउट डॉट में हमारी windows में directory होती है c directory के अंदर अलग directory उसके अंदर कोई फोल्डर तो उपर आपको जो बार दिखता है राइट एड्रेस बार जो होता है उसका उसका उसमें हमारी क्यों होते है डारेक्टरी आती है एक अंदर एक के अंदर एक राइट को इसे व spectrum लोही चीज़ा है कि नहीं हम resource folder के लिए क्या यूज करी है ? और यह रहारा हूती है ? है एक class होती है आर क्लास बोलते हैं से जो कौनसी क्लास होती है जो सारे लेयाओट को images को map को strings को क्या करती है एक साथ bundle up करती है तो hopefully यह वाला point भी आपके समझ में आ गया हो गाई आर class किसको stand करती है लेयाओट के लिए जो resource के लिए होती है अब resource class के लिए हमारी कौन से लेयाओट हो गया लेयाओट यहाँ पर हमारा folder आ गया लेयाओट के लिए हमारी activity में जिससे मुझे यह वाला main activity connect करनी है तो basically हमने यहाँ पर क्या गर दिया यहाँ पर हमने resource को connect कर दिया किससे हमारी main activity से अब यहाँ पर हमने already hello android कर रहा था राइट अब इसे एक बार रन करवाकर देख लेते हैं और basically कि जो हमारे changes है वो हमें show हो रहे हैं reflect कर रहे हैं यह नहीं वो देख लेते हैं हमारा app launch होना start हो गया है इसको wait कर लेते हैं इसने क्या कर दिया लॉंच कर दिया है मारे इमिलेटर को हैं जैसा आप देख सकते हैं यहां पर जो हमारा इमिलेटर हो आच गया है और है है hello android तो यहां पर हमारा test run था कि एक तो हमने क्या कर दो बारा से connect कर दिया हमने layout को और क्या कर दिया है है आप हेलो android प्रेंट करवा दिया है तो hopefully guys यहां तक का part आपको समझ में आ गया होगा बहुत basic stuff था थोड़ा detail में कुछ लोगों को यह भी लग सकता है कि बहुत detail में repetitive था बट guys believe me यह चीज़े बाद में अगर आपको अब समझ में नहीं आएंगी तो बाद में क्योंको जब आगे चलेगा तो guys बहुत चीज़े है बहुत fastly हम आगे बढ़ेंगे तो अगर किसी को यह वाली basic concept समझ में नहीं आ रहे तो उसको आगे का कुछ समझ में नहीं आएग यह concepts अब hard ही होते रहेंगे तो अब चलता है किस पर next concept पर जो क्या हम कैसे layout चेंज करेंगे and कैसे उस पर work करेंगे तो guys अब क्या कर लेते हैं थोड़ा सा अपना layout चेंज कर लेते हैं क्योंकि अब आपने नहीं समझ लिए कि जो हमारी activity है जो हमारी main activity है यह किस से connect कर रही है हमारे layout को inflate कर रही है राइट यहां पर app compact activity के through हैं यहां पर क्या रही है on create के help से उसे access कर रही है यह सब तो guys लागे के lesson में हम constraint layout यूज करेंगे एंड उसके view groups वी ग्रॉप कॉंसे होगे जो हमारी text view button view जो भी होंगे right बाट फिलहाल के लिए guys क्यूंकि हमें थोड़ा सा simple लखना है constraint layout थोड़ा सा advanced हो जाएगा तो फिलहाल के लिए इस lesson के लिए हम क्या use करेंगे linear layout यूज करेंगे instead of constraint layout तो यहां पर simple आपको क्यों करना है जो constraint layout आपको यहं से सलेक्क करना है यहां तक okay एंड यहां पर क्या type करना है simple linear layout है तो यहां पर आप देखोगे जैसी आप linear layout क्लिक करोगे हमारा linear layout का पूरा शुर हो चुका है अब जो अलाय एक जिस्टिंग टेक्स गीव ता इसे में पूरा डिलीट कर देता हूं अपना क्या क्रिएट करते हैं स्टार्टिंग से करते हैं नए टेक्स वीव एंड पूरे इसके रिसोर्सेश तो यहां पर हमारा क्या यह वाली फाइल क्या हो गई फेड़ आउट हो गई तो इसकी अब हमें जरुबत नहीं है वह से क्या कर यहां पर इन फाइल को सारी चीज़ों की वेल्यू देती है जाए वो टेक्स फाइल हो कोई से भी फाइल हो उसकी जो प्रॉपर्टीज होती है वो कौन प्रोवाइट कर दिया यह आप क्या कर लेता है गाइस अब मुझे क्या एट करना है एक बटन एट करना है राइट एक टेक्स एट कर लेता है ताकि शो हो सके हमें की क्या कौन सी चीज कैसी है तो सबसे पहले क्या एट कर लेते हैं एक टेक्स एट कर लेते हैं तो यहां पर मैंने क्या एट कर लिया है एक टेक्स एट कर लिया है एंड क्यूंके व्रैप कॉंटेंट जो हमारे विरतन हाइट करना है तो यहां पर क्या ले लिंगे एक बटन और यहां पर इसे भी क्या ले लिंगे रफ content ले लिंगे और इसको भी close कर देंगे अब यहां पर linear layout हमने चूज क्यों करा है क्योंकि linear layout का एक बहुत simple सा layout है यह symbol क्या काम करता है कि जो हमारे views हैं उसे यह तो horizontally प्लेस करता है एक के बाद एक या फिर वर्टिकली प्लेस करता है एक के बाद एक तो मुझे फिलहाल क्या चाहिए कि और अगर जैसे आप यहां पर देख सकते हो मैंने कोई इसे linear layout को direction नहीं दिया कि किस logic से हमें views चाहिए राइट तो यह default क्या लेगा horizontal layout लेगा लेकिन मुझे चाहिए वर्टिकल मुझे चाहिए कि एक के नीचे एक दिखे राइट तो यहां पर क्या करेंगे simple linear layout के अंदर हम क्या प्रोवाइट कर वादेंगे इसे orientation प्रोवाइट कर वादेंगे एंड इसमें क्या प्रोवाइट कर वादेंगे वर्टिकल तो अगर यहां पर देखो मैं split design में कर लेते हैं पहले जो था अगर इससे पहले अगर आप देखो control-z दबाऊंगे तो हमारे जो व्यू था वह horizontal अब अगर control-y दबाएगे आप दुबारा से हमारा वर्टिकल तो आप देख शुक्ते हमारे दो व्यूज है एक text view जो बिल्कुल यहां से स्क्रीन से लगा हुआ है hopefully आपको दिख रहा हो गाइस हमारा button view दोनों को अभी range कर लेता है ताकि थोड़ा battle लगे असा करता है काई साइड में open ही कर लेता है ताकि साइड वाइस हमें दिखता भी रहे कि क्या changes हो रहे है हमारे थोड़ा चोटा कर लेते हैं अब यहां पर जो हमारा text भी हो था राइट इसे एक text भी दे देता है simple तो यहां पर मैंने simple क्या type कर दिया text and इसमें क्या provide कर दिया one अब यहां पर guys मेरा आ चुका है one यह थोड़ा चोटा है आपको दिखे कर नहीं तो कोई शू नहीं अगर नहीं दिख रहा हो तो भी कोई शू नहीं है आप खुद simple type कर कर देख सकते हो और यहां पर क्या provide कर देते हैं एक text size देते हैं ताकि थोड़ा सा बड़ा हो जाए इसे जाए थाट्टी यहां पर क्या button add हो गया roll button add हो चुका है अब एक चीज़ आप देखना है जो हमारे views है यह कहां दिख रहे हैं बिल्कुल उपर screen से लगे हो है अब मुझे क्या चाहिए मैं चाहिए में चाहिए प्र्डे Cass Rights है यहां पर प्रॉपेटि एट कर सकता हूं क्या layout gravity तो यहां पर layout gravity की help से हम क्या कर सकता है सिंपल इसて arrange कर सकता है यहां पर में मेरा जएट gravity ग्रैविटी में Center अब यहां पर हमारे पास दो ऑप्षिन है गई सेंटर वर्टिकल सेंटर वर्टिकल कहा जाएगे हमारे व्यूज यहां पर आ जाएंगे मुझे के चाहिए screen के बीच में चाहिए तो Center horizontal ले लेंगे तो आप देख सकते हो मेरा जो 1 है अब क्या चुका है स्क्रीन के बीच में आचुका है ऐसी इसमें भी ले लेते हैं अपने बेटन में भी ले लेते हैं ताकि सजी से अरेंज हो जाए तो ले आउट ग्रैविटी एंड सेंडर होरिजॉंटल अब गाइज यह जो हमारे एट्रिब्यूट्स होते हैं यह क्या होता है प्रॉपर्टी झाल